हेलो गाइस, मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूं आपका खास प्रोग्राम भोजपुरिया टॉप फाइव। जी हां, भोजपुरिया टॉप फाइव के इस प्रोग्राम में हम आपके लिए लेकर आते हैं कुछ ऐसी जानकारियां, कुछ ऐसी खबरें जो कि आपको सुबह सुबह आपको bhojpuri industry की ताज़ा तरीन खबरों से रूबरू करवाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपके लिए जो खबर लेकर आई हूँ वो हमारे भोजपुरी के बेस्ट सिंगर में से एक माने जाते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ रितेश पांडे। रितेश पांडे का कुछ समय पहले एक गाना आया था, पियवा से पहले हमार रहलू। पियवा से पहले हमार रहलू गाना बम्पर हिट रहा, उसका ऑडियो भी रिलीज हुआ जो कि सुपर हिट रहा, उसका वीडियो भी रिलीज हुआ वो भी सुपर हिट रहा। करोड़ों में उसके व्यूज यूट्यूब चैनल पर है। इसके बाद दर्शकों का इतना प्यार मिलने के बाद फाइनली रितेश पांडे की तरफ से इस गाने का इस गाने का दूसरा पार्ट भी निकाल दिया गया था, जिस गाने के पूरे बोल थे पियवा से पहले हमारा रहलू पार्ट टू, जिसके बाद हमारे भोजपुरी के बेस्ट सिंगर रितेश पांडे ने पहले इस गाने को ऑडियो में रिलीज़ किया और उसके बाद इस गाने का वीडियो आज रिलीज़ कर दिया गया है। जी हाँ, यूट्यूब चैनल पर ये वीडियो रिलीज़ किया गया है और ये वीडियो दर्शकों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है। पहले के मुताबिक इस वीडियो में थोड़ी बदलाव की गई है, थोड़ी चेंजेस की गई है, लेकिन रितेश कुमार को उम्मीद है कि दर्शकों को पहले वाले जो एल्बम था उसी की तरह ही उनके इस एल्बम को भी बेइंतहा प्यार मिलेगा दर्शकों की तरफ से। अब देखते हैं कि आखिरकार वैसे कुछ घंटों में इसके व्यूज़ तो काफ़ी अच्छे हैं, अब देखते ये हैं कि पूरे दिन में, एक दिन में हमारे रितेश पांडे को इस गाने का दर्शकों की तरफ से कितना प्यार मिलता है, आखिरकार रितेश पांडे का ये गाना कितना चल पाता है। ये समय आना अभी कुछ समय पर वेट करने के बाद आप सभी को जानकारी इसकी मिल जाएगी। पहले वैसे फिलहाल तो आप सभी भी रितेश पांडे का ये गाना ज़रूर सुनिए। चलिए दोस्तों, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। हमारा जो अगला खबर है, जी हाँ, वो हमारी bhojpuri industry की लैला कही जाने वाली यानी कि kajal raghwani है। बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, kajal raghwani इस कल LIVE आई थी। जी हाँ, उन्होंने अपनी फिल्म मैं सेहरा बांध के आऊँगा और यूट्यूब पर रिलीज़ होने के वजह से उन्होंने अपने दर्शकों को शुक्रिया अदा किया है कि उन्होंने एक दिन में उस फिल्म को इतना ज़्यादा प्यार दिया है, इतना ज़्यादा दुलार दिया है और इसी वजह से वो खुश होकर LIVE आई थी और LIVE आकर उन्होंने दर्शकों से अपील की थी और शुक्रिया अदा किया था और अपील की थी कि उनकी ये फिल्म वो बैक टू बैक देखे ताकि और ये व्यूज़ व्यूज़ के मामले में ये आगे बढ़े और कोई ये जो फिल्म जितनी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही थी वही फिल्म अब यूट्यूब पर भी कोई अलग ही इतिहास रच जाए। खैर, देखते हैं कि व्यूज़ के मामले में कितना ये हमारा जो खेसारी लाल का फिल्म है ये कितना आगे जाता है। लेकिन इसी के साथ kajal raghwani ने बहुत सी बातें शेयर की अपने दर्शकों के बीच, जिसमें उन्होंने अपनी फिल्म डमरू को लेकर भी कहा, साथ में खेसारी लाल भी यादव भी वहाँ मौजूद थे। उन दोनों ने अपनी फिल्म डमरू और मैं सेहरा बांध के आऊँगा को इतना प्यार देने के लिए, जो कि एक फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो चुकी है और एक यूट्यूब चैनल पर, दोनों ही खेसारी की बड़ी फिल्में हैं और दोनों ही फिल्में kajal raghwani ने Kajal Raghwani ने दोनों फिल्म को देखने के लिए दर्शकों की तरफ से दर्शकों को बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया है और खेसारी लाल यादव ने रिक्वेस्ट किया है कि उनकी ये फिल्म और आगे बढ़े और दर्शक इसे और भी प्यार दें। इसी के साथ kajal raghwani ने इस अपनी इस LIVE आने के दौरान बिहार में हुए, यूपी में हुए, माफ़ी चाहेंगे, यूपी में हुए रेप कांड, रेप कांड को लेकर भी बहुत बड़ा बयान दिया है kajal raghwani ने। सीधी साधी उनकी बोली थी, लेकिन उन्होंने जो कटाक्ष किया है वो वाकई में हर किसी को सोचने पर मजबूर कर देगा। इस मुद्दे पर बहुत से सेलिब्रिटी ने बोला है, लेकिन इसी बीच अब kajal raghwani भी आई हैं। इसी के साथ साथ आगे बढ़ते हैं, हमारी अगली खबर है, हमारी अगली खबर है हमारी bhojpuri industry की लकी अदाकारा यानी कि आम्रपाली दुबे। जी हाँ, लकी अदाकारा आम्रपाली दुबे का जो गाना, आम्रपाली दुबे वैसे अपनी फिल्मों को लेकर, अपने गानों को लेकर तो चर्चा में रहती हैं, लेकिन इस बार वो अब इस बार जो वो चर्चा में आई हैं, उनकी चर्चा में आने का विषय है उनका पूरा परिवार। जी हाँ, काफ़ी समय के बाद वो एक बार फिर से अपने पूरे परिवार के साथ की फ़ोटो उन्होंने सोशल मीडिया पे शेयर की है, जिसे देखकर हर कोई यही कह सकता है, ओ गॉड, इतना बड़ा परिवार आम्रपाली दुबे का। जी हाँ, आम्रपाली दुबे की फैमिली काफ़ी बड़ी है, लेकिन इसके सब के बावजूद भी आम्रपाली अपनी फैमिली से काफ़ी ज़्यादा प्यार करती हैं, काफ़ी ज़्यादा उनकी रिस्पेक्ट करती हैं। बहुत कम समय होता है जब वो अपने परिवार के साथ समय बिता पाती हैं। आप देखिए, उन्होंने जैसे ही वो अपने परिवार के साथ आई हैं, उन्होंने अपने अपने साथ की सारी फ़ोटो, अपने परिवार की सारी फ़ोटो उन्होंने सोशल मीडिया पे शेयर की है, जो कि काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा दर्शकों को पसंद आ रहा है। अब खैर देखते हैं आम्रपाली दुबे नेक्स्ट अपनी कौन सी फिल्म को लेकर, कौन से गाने को लेकर चर्चा में आती है। साथ ही साथ वो इस समय अपनी फिल्म निरहुआ हिंदुस्तानी थ्री की शूटिंग भी कर रही थी। इसकी बात की जानकारी हमने आपको पहले ही दे दी है। आगे बढ़ते हैं, हमारी जो अगली खबर है दोस्तों, वो भी हमारे देसी हीरो यानी कि खेसारी लाल यादव के साथ जुड़ा हुआ है। देसी हीरो खेसारी लाल यादव की फिल्म डमरू YouTube पर, डमरू तो बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा ही रही है, दो दिन में इसकी कमाई बेतोड़ रही है। इसके बाद अब YouTube पर, जी हाँ, YouTube पर मैं सेहरा बांध के आऊँगा फिल्म, जैसा कि हमने आपको बताया है, बम्पर हिट हो चुका है। एक दिन में 20 लाख व्यूज़, बीस लाख से भी ज़्यादा व्यूज़ इस फिल्म को मिल चुका है, यानी दो मिलियन से भी ज़्यादा। साथ ही साथ ये जो, जो फिल्म है खेसारी लाल यादव का, वो फिल्म ट्रेंडिंग में चल रहा है, यानी कि दर्शकों को ये प्यार, जो दर्शकों का, दर्शकों का जो प्यार है इस फिल्म को बेइंतहा मिल रहा है, काफ़ी ज़्यादा पसंद, पसंद आ रहा है दर्शकों को ये फिल्म। वैसे देखिए, खेसारी लाल यादव की जो फिल्म है वो हर बार कुछ अलग मुद्दे पर होती है, थोड़ी हटकर होती है, और इसी तरीके से इस फिल्म में भी खेसारी लाल यादव की जो ये फिल्म है ये एक पारिवारिक मुद्दे पर बनाई गई थी और थोड़ी हटकर थी, थोड़ी दबंगई इसमें, थोड़ी एक्शन, थोड़ा रोमांस, सब कुछ का मिक्स मसाला दिखाया गया था इस फिल्म में मैं सेहरा बांध के आऊँगा। और मेहंदी लगा के रखना साल दो हज़ार के बाद मैं सहरा बांध के आऊँगा, जो ऐसी फिल्म थी जो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रही। अब उसके बाद वो फिल्म डमरू भी काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है, काफ़ी ज़्यादा सुर्खियां बटोर रहे हैं और दर्शकों को काफ़ी ज़्यादा प्यार मिल रहा है इस फिल्म को। आगे देखते हैं कि आखिरकार, वैसे तो kajal raghwani का ये कहना है कि दर्शकों की तरफ से इतना प्यार मिले इस फिल्म को कि ये फिल्म ट्रेंडिंग में नंबर वन पर चले। खैर, उम्मीद करते हैं कि kajal raghwani का जो kajal raghwani ने जो कहा है वो दर्शक उनके जो है उन्हें इतना प्यार दे कि वो उनकी फिल्म जो है वो नंबर वन ट्रेंडिंग पे आ जाए। लेकिन देखते हैं ये है कि आखिरकार इस फिल्म के व्यूज़ कब तक बढ़ते रहते हैं, दर्शकों का कितना प्यार मिलता है और ये कौन नया रिकॉर्ड बना पाता है ये फिल्म। खैर दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। हमारी जो अगली खबर है, जी हाँ, वो भी हमारे bhojpuri industry के खेसारी लाल यादव से ही जुड़ा हुआ है। खेसारी लाल यादव की फिल्म डमरू बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई है। दो दिन हो चुके हैं फिल्म को रिलीज हुए। बहुत ही ज़्यादा प्यार मिल रहा है दर्शकों की तरफ से, काफ़ी ज़्यादा सुर्खियां बटोर रहे हैं ये लोग इस फिल्म को लेकर। और इस फिल्म को रिलीज़ होते ही दर्शकों की तरफ से इतना प्यार मिला था कि खेसारी को भी खुद उम्मीद नहीं था कि उन्हें उनके इस फिल्म को लेकर दर्शकों की तरफ से इतना प्यार उन्हें मिलेगा। खैर, वो तो हर के वैसे आप सभी को बता दें कि डमरू जब रिलीज़ हुई थी उससे पहले भी खेसारी लाल यादव ने अपने फैंस को इस बात की जानकारी दी थी कि उनकी फिल्म डमरू रिलीज़ हो गई है और खेसारी लाल यादव ने रिक्वेस्ट भी की थी कि उन दर्शक की तरफ से उनके इस फिल्म को काफ़ी ज़्यादा प्यार मिले, काफ़ी ज़्यादा दुलार मिले। खैर, फिल्म रिलीज़ हुई है, दो दिन हो चुके हैं, कमाई के मामले में रिकॉर्ड तोड़ चुकी है। अभी भी ये सुपर डुपर हिट जा रही है फिल्म, हाउसफुल गई थी दो दिन बिहार और मुंबई के सिनेमाघरों में। अब देखते हैं कि आखिरकार डमरू का जो जलवा है को कब तक बरकरार रहता है। लेकिन इस सब के अलावा डमरू जो फिल्म है महिलाओं की भी पहली पसंद बन गई है और साथ ही साथ तमाम जो समुदाय होते हैं उन्हें भी ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। जी हाँ, पब्लिक रिव्यू के दौरान एक व्यक्ति ने तो यहाँ तक कह दिया कि वो अवधेश मिश्रा, जिन्होंने फिल्म डमरू में वैसे तो विलेन के तौर पर हुई वो bhojpuri industry में जाने जाते हैं, लेकिन डमरू को डमरू में उन्होंने एक भगवान शिव का किरदार निभाया था और उनके एक फैंस को वो इतने भाग गए कि उन्हें रियल में हाँ, अवधेश मिश्रा के अंदर उन्हें शिव का अवतार दिखने लगा। उसने उनके फैंस ने यहाँ तक कह दिया कि वो भगवान शिव की तरह ही दिखते हैं और वो आज से उनकी पूजा करेंगे। लेकिन दोस्तों देखिए, वो तो उनका कलाकारी है जो वो अपने इस अपने किसी भी रोल में इस तरीके से ढल जाते हैं। उन्होंने अवधेश मिश्रा ने कॉमेडी भी की है, एक्टिंग कॉमेडी में कॉमेडी भी की है, एक्शन भी किया है, विलेन का किरदार भी निभाया, एक पिता का किरदार भी निभाया है। और अब देखिए एक भगवान के किरदार में भी वो इतने ज़्यादा अंदर तक रास आ गए, इतने ज़्यादा उसमें घुल मिल गए कि दर्शकों को उनको रियल जो रियल में रील में उन्होंने भगवान शिव का किरदार निभाया था वो रियल में उन्हें लगने लगा।
और ये सारी बातों को देखते हुए देखा जा रहा है कि डमरू बैक टू बैक कितने ज़्यादा दिनों तक चलती है सिनेमाघरों में, ये देखने वाली बात होगी। तो चलिए दोस्तों, ये थी आज की हमारी भोजपुरी की टॉप फाइव खबरें जो कि आपके सुपरस्टार उनकी फिल्मों के साथ और आपकी bhojpuri industry के साथ जुड़ी हुई थी। उम्मीद करती हूँ आप सभी को हमारा ये प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो कमेंट करके बताइएगा। साथ ही साथ इस प्रोग्राम को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ ही साथ हमारे next9news bhojpuriya को देखिएगा और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जो लेटेस्ट अपडेट होते हैं वो आप सभी तक पहुंच सके। आप सभी से आपके bhojpuri industry से जुड़ी कोई खास जानकारी, कुछ खास बातें, आपके सुपरस्टार से जुड़ी कोई बड़ी बड़ी बात, बड़ी खबर आपसे छूट ना जाए। इसीलिए आप देखते रहे next9news bhojpuriya, क्योंकि bhojpuri industry से जुड़ी सबसे बड़ी खबर सबसे पहले आप सभी को हमारे next9news bhojpuriya पे देखने को मिलता है। तो देखते रहिए हमारा ये प्रोग्राम भोजपुरिया टॉप फाइव और देखते रहे next9news bhojpuriya। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
next9news bhojpuriya के सब्सक्राइब करी और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई।